हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम Abstract algebra का लेक्चर नंबर 5 स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले जो लेक्चर्स थे उसमें हमने ग्रुप, उसकी definition, solved example and important theorems के प्रूफ हम देख चुके हैं। साथ ही सब ग्रुप, उसकी definition, solved example and important theorems, और साथ ही कुछ और important डेफिनेशन जिसमें नॉर्मलाइजर, सेंट्रलाइजर्स की डेफिनेशन के बीच में डिफरेंस, ये सब कुछ हम प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं। अब इसमें हमें देखना है सो that, एक प्रॉब्लम ले रहे हैं हम, so that N X inverse A X बराबर X inverse N A X for all X A X belongs to G, जहाँ पे N X inverse A X क्या कराया है, normaliser of X inverse A X equal to X inverse normaliser of A X, ये इक्वल होता है, हमें ये शो करना है, तो हमें इसको प्रूव करना है। तो इसके लिए हमने पहले, पहले हम ले रहे हैं कि वाई जो है एक एलिमेंट है इस सेट का, उसको हम इसमें एग्जिस्ट कराएंगे या इसमें शो करेंगे। उसके बाद हम एक एलिमेंट इस, इस सेट का लेंगे, इस तरफ का लेंगे और उसको हम इस फॉर्म में दिखाएंगे, तो हमारे पास ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो पहले ले लिया हमने y belongs to N X inverse A X. अगर इससे है तो नॉर्मलाइजर की डेफिनेशन से क्या कहते हैं, नॉर्मलाइजर ऑफ ए क्या होता है, नॉर्मलाइजर ए एक्स बराबर X A for all X belongs to G. तो ये हमारे पास इसकी डेफिनेशन होती है। तो यहाँ से हम देखें एक्स इनवर्स ए एक्स, तो ये हो जाएगा एक्स इनवर्स ए एक्स और जो एलिमेंट है वो वाई है, तो X inverse A X dot Y equal to Y X inverse A X, ये हो गया हमारे पास। अब यहाँ से अगर हम देखें तो पहले हम इसमें वाई इनवर्स जो है ऑपरेट करा रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड में, तो वाई इनवर्स ऑपरेट कराया तो यहाँ तो वाई इनवर्स आ जाएगा सिंपली। यहाँ पे जब ऑपरेट कराएंगे तो Y dot Y inverse dot Y आएगा जो कि ई रहेगा, और E dot X inverse A X ये पूरा रहेगा हमारे पास यहाँ पे भी, तो ई तो इसको लिखने की जरूरत नहीं होती, एक्स इनवर्स ए एक्स आ गया, तो ये आ गया हमारे पास। तो यहाँ से हमारे पास हो गया। उसके बाद हमने फिर एक्स ऑपरेट कराया, तो एक्स ऑपरेट कराया तो X Y inverse X A X Y, और ये हो गया हमारे पास। यहाँ dot X dot X inverse होता जो कि ई हो जाता, तो ए एक्स हो गया। अब यहाँ पे हम जा रहे हैं तो यहाँ पे हमने कर रहे हैं X Y inverse X inverse same A X, और यहाँ पे वाई इनवर्स ऑपरेट कराया तो वाई इनवर्स डॉट वाई जो वाई डॉट वाई इनवर्स जो होगा वो ई हो जाएगा, उसको लिखने की जरूरत नहीं होगी, ये हो जाएगा ए एक्स वाई इनवर्स। फिर से हमने एक्स इनवर्स ऑपरेट कराया राइट हैंड साइड में, तो ये हो गया A sorry X Y inverse X inverse A बराबर A X Y inverse X inverse. अब फ्रेंड्स अगर हम ध्यान से देखें तो ये X Y inverse X inverse और ये भी इधर हमारे पास X Y inverse A inverse, ये जो एलिमेंट है वो भी बिलोंग्स टू हमारे पास एन ए कर रहा है, ये सॉरी ये बिलोंग ये एलिमेंट भी N X inverse A X कर रहा है। तो ये हो गया हमारे पास, ये बिलोंग्स टू सॉरी हाँ एन ए कर रहा है क्योंकि यहाँ पे ए जो है वो बाहर है। यहाँ पे अगर देखें ए जो है बाहर है तो ये बिलोंग्स टू एन ए कर रहा है, यानी ये element X Y inverse X inverse belongs to N A. But हमें क्या करना है, हमें शो करना है जो वाई जो एलिमेंट है वो एन ए कर बिलोंग कर रहा है। तो हमने इसके लिए हमने ले लिया let X Y inverse X inverse बराबर बी को एक एलिमेंट ले लिया जो कि बिलोंग्स टू एन ए है। ये हमने कोई एलिमेंट ले लिया जो कि बिलोंग्स टू एन ए है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं वाई इनवर्स बराबर क्या हो गया हमारे पास एक्स इनवर्स बी एक्स। ये हो गया हमारे पास एक्स इनवर्स बी एक्स। ये किस तरह से आया है इसको हम देख सकते हैं। ये हमारे पास X Y inverse X inverse बराबर बी, तो हमें वाई इनवर्स चाहिए तो X inverse dot X Y inverse dot X inverse dot X, यानी एक्स इनवर्स लेफ्ट हैंड में और एक्स राइट हैंड साइड में ऑपरेट करा दिया। तो ये हो गया X inverse B and X. तो ये हो गया हमारे पास एक्स इनवर्स बी एक्स। तो वाई इक्वल टू आ गया एक्स इनवर्स। अब ये तो वाई इनवर्स है हमारे पास, बेसिकली ये तो वाई इनवर्स बराबर है, वाई इनवर्स बराबर एक्स इनवर्स बी एक्स आया। अब हमें वाई चाहिए तो हमारे पास एक्स इनवर्स बी एक्स का भी इनवर्स निकालना होगा। तो इसके इनवर्स निकालने के लिए हमने एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉलो करा सकते हैं हम। ये हो गया, तो अब ए डॉट बी वाला इनवर्स क्या होता है ग्रुप में, तो ये हो जाएगा बी इनवर्स ए इनवर्स। तो यहाँ से हमारे पास हो गया बी एक्स का इनवर्स डॉट एक्स इनवर्स का इनवर्स। तो ये हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पे इनवर्स करेंगे तो X inverse B inverse dot X inverse का इनवर्स एक्स, तो B X inverse B inverse X आ गया। ये आ गया हमारे पास X inverse B inverse X और बी, तो यहाँ से अप्लाई अप्लाई कर गया हमारे पास जो बी इनवर्स है जो कि belongs to B inverse basically belongs to N A कर रहा है, क्योंकि B belongs to N A कर रहा था तो उसका इनवर्स भी बिलोंग्स टू एन ए करेगा। तो ये इम्प्लाई कर गया हमारे पास जो वाई जो है वो बिलोंग कर रहा है, क्योंकि अब कि, किस फॉर्म का है हमारे पास, ये देखें बी क्या है हमारे पास, बी जो है हमारे पास ये X Y inverse X inverse जो कि एन ए का एलिमेंट है। तो यहाँ से Y belongs to X inverse N A X इस फॉर्मेट में हो गया हमारे पास। तो हम यहाँ से हमने जब एलिमेंट लिया था इस तरह का लिया था और इसमें हमें अप्लाई, इसमें हमें शो कर दिया कि ये जो है वाई इसमें भी है। अब हम ले रहे हैं कि एक एलिमेंट जो है जेड जो कि इस तरह का एलिमेंट है, इस तरह का एलिमेंट है, यानी जेड जो बिलोंग्स टू कर रहा है X inverse N A X कर रहा है। तो हमें शो करना है कि ये जेड को हम इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं कि जेड जो है बिलोंग करे एक्स इनवर्स ए एक्स में। तो अब ये लिया हमने, तो जेड को जब हमें एन ए के लिए कर X inverse N A X में बिलोंग कर रहा है तो किसी सी के लिए करेगा, C belongs to N A, तो जेड को लिख सकते हैं एक्स इनवर्स सी एक्स। तो यहाँ से इस डेफिनेशन से, नॉर्मलाइजर की डेफिनेशन से ये क्या हो जाएगा हमारे पास Z dot X inverse A X. अब सॉरी, इसको Z dot X inverse A X को क्या लिख सकते हैं हम, Z dot X inverse A X को लिख, लिखना है हमें।
क्योंकि अगर जेड जो है वो इसका एलिमेंट है, अगर इसका एलिमेंट है तो हमारे लिए क्या होना चाहिए, जेड ये X inverse A X, X inverse A X अगर हम लेके चलें और इसको हम शो कर दें J X inverse A X dot Z, तो उस कंडीशन में हमारे पास ये एलिमेंट जो होगा जेड एलिमेंट ऑटोमेटिकली इसका हो जाएगा हमारे पास N X inverse A X का। तो ये हम लेके चल रहे हैं, तो ये हो गया हमारे पास Z X inverse A X को क्या लिख सकते हैं, X inverse C X, X inverse C X X inverse A X. तो बेसिकली जेड की वैल्यू हमने यहाँ से पुट कर दी, यहाँ पे X inverse C X X inverse A X. तो यहाँ से हमारे पास अगर देखें एक्स डॉट एक्स इनवर्स जो है वो ई हो जाएगा, तो ये हो गया X inverse C A X, ये हो गया हमारे पास। यहाँ से इसको लिख सकते हैं X inverse C A C A X, ये हमारे पास। अब चूंकि सी जो है वो क्या कर रहे हैं, बिलोंग्स टू एन ए कर रहा है, तो एन ए से बिलोंग कर रहा है तो A X sorry A C बराबर सी ए होगा। तो यहाँ से X inverse A C X H C belongs to N A, ये हो गया हमारे पास। बट अगर हम देखें एक्स इनवर्स ए एक्स और जेड क्या है हमारे पास, ये हमारे पास जेड जो था वो, वो था हमारे पास एक्स इनवर्स सी एक्स, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम X inverse A X Z, ऊपर वाले इसको, इसको लिख सकते हैं हम एक्स इनवर्स ए और सी को लिख सकते थे हम एक्स इनवर्स सी को, सी को अगर लिखना चाहें हमें यहाँ से तो सी को लिख सकते हैं एक्स इनवर्स, क्योंकि ये हमारे पास जेड बराबर एक्स इनवर्स और ये है सी एक्स। तो यहाँ से अगर सी निकालना चाहे तो X dot Z N Z dot X inverse आ जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास ये लिख सकते हैं हम एक्स इनवर्स ए एक्स और ये हो जाएगा हमारे पास। अब हमें बेसिकली जेड चाहिए तो सी की वैल्यू हमें पुट करनी है, यहाँ पे सी की वैल्यू पुट कर रहे हैं तो सी की वैल्यू हमारे पास ये है, हमारे पास सी बराबर ये था, तो ये हो जाएगा हमारे पास एक्स इनवर्स ए और सी की वैल्यू जब हमने पुट की तो ये हो जाएगा एक्स जेड एक्स इनवर्स, ये हो जाएगा हमारे पास एक्स, ये हो जाएगा। तो ये तो हमारे पास ई हो जाएगा, ये टर्म तो हमारे पास, ये टर्म तो ई हो जाएगी, तो ये हो गया X inverse A X dot Z जो कि हमें चाहिए था, X inverse A X dot Z. तो यहाँ से हो गया हमारे पास Z also belongs to X inverse A X. तो हमारे पास यहाँ से हो गया। पहले, पहले उससे क्या हुआ था, जब हमारे, हमने एक एलिमेंट लिया था यहाँ से और वो इसमें लाई कर रहा था, अब हमने इसमें एलिमेंट लिया, लिया है और वो इसमें लाई कर रहा है, यानी जो एलिमेंट है वो अगर हम इसका लें तो इससे पहले से वाई वाई पहले जो हमने लिया था उससे हुआ था हमारे पास N X inverse A X is subset of X inverse N A X, और अब हुआ है हमारे पास X inverse N A X is subset of N X inverse A X. अब चूंकि दोनों एक दूसरे के सबसेट हैं तो ये इक्वल होंगे, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि चूंकि दोनों एक दूसरे के सबसेट हैं तो ये इक्वल होंगे।
अब फ्रेंड्स सेकंड प्रॉब्लम है हमारे पास, show that the union of two subgroup may not be subgroup, ये हमें शो करना है। तो इसको शो करने के लिए लेट एच एक दो सब ग्रुप ले लें हमें, रियल नंबर बेसिकली ये तो पहले जेड इंटीजर हो, हमारे पास एक ग्रुप था जेड इंटीजर, तो जेड इंटीजर जो कि एक ग्रुप होता है उसका एक सब group H two, H two क्या है यहाँ पे टू एन, यहाँ एन बिलोंग्स टू जेड, ये एक ग्रुप है, आप शो कर चेक कर सकते हो। And H three three N, N belongs to Z, ये भी एक ग्रुप है under plus, under addition, under addition ये ग्रुप है। Where Z plus is a group of integer, H two and H three will be a subgroup of Z ended. अब फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखें कोई ये two N minus one N sorry two N minus one sorry two N one minus M two belongs to H two, similarly three N three minus N four belongs to H three, so H two and H three are subgroup. ये तो यहाँ पे हमने सब ग्रुप शो कर लिया, बट हमें सब ग्रुप मैंने इसमें शो नहीं करना चाहता था, यहाँ पे यहाँ पे शो हो चुका है। बट हम इनके यूनियन पे की बात कर रहे हैं, हम दो सब ग्रुप्स के, तो यूनियन पे अगर बात करें तो सपोज इसमें एक एलिमेंट था H union two, H union H two union H three में, तो इसके एलिमेंट किस तरह के होंगे, टू फोर सिक्स, और यहाँ पे हमारे पास देखें तो जीरो माइनस माइनस टू, और ये साथ में थ्री भी आएगा, सिक्स भी, सिक्स तो है यहाँ पे, नाइन आएगा इस तरह से। तो अगर हम देखें इन दो एलिमेंट्स को ले लें थ्री माइनस टू, क्योंकि हम इनको ग्रुप चेक कर रहे हैं, या हम कहें three plus two, three plus two क्या होगा फाइव, यानी क्लोजर प्रॉपर्टी ही होल्ड नहीं कर रही, इन दोनों का सम ही इसमें होल्ड नहीं कर रहा, तो क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड नहीं कर रही तो हम कहेंगे कि H one union H H one union H two जो है वो सब ग्रुप नहीं है। बेसिकली यहाँ पे हमने थ्री माइनस टू वाली closure property two minus three करके दिखाया है, आप थ्री टू प्लस थ्री करके दिखा सकते हो। क्लोजर प्रॉपर्टी एडिशन के लिए यही होती है, जो क्लोजर प्रॉपर्टी जब होल्ड नहीं हो रही तो हम कहेंगे ये ग्रुप भी नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट थ्योरम है, सिंपल थ्योरम है, union of two subgroup is a subgroup if and only if one of them is content other. Basically ये हमारे पास क्या कह रहा है, दो सब ग्रुप हैं एस वन और एस टू, ये इनका यूनियन जो है वो सब ग्रुप होगा अगर वो इस तरह के हो, एक सब ग्रुप इस तरह से हो, दूसरा इस तरह से हो। तो बेसिकली अगर ये हमारे पास जब हम प्रूव करेंगे, अब मैं इसमें प्रूव नहीं कर रहा, सब ग्रुप अगर हमें इसको सब ग्रुप करना है सो यूनियन को, तो बेसिकली हम इसको सब ग्रुप चेक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली सब ग्रुप है। इसके बाहर के एलिमेंट्स के लिए अगर हम चेक करेंगे तो ये इसकी वजह से उसके एलिमेंट है, तो बेसिकली पूरा जो डायग्राम है वो एक सब ग्रुप होगा। उसके बाद नेक्स्ट है डेफिनेशन है हमारे पास, let H be a subgroup of a group G, for A B belongs to G, B से A is congruent to B mod H if A B inverse belongs to H. अगर हमारे पास एच जो है वो सब ग्रुप है कोई किसी ग्रुप जी का, देन हमारे हम कहते हैं कि A is congruent to B mod H अगर ए बी इनवर्स भी बिलोंग्स टू एच कर जाए। नेक्स्ट डेफिनेशन है let H be a subgroup of G and let A belongs to G be any element then H A बराबर एच ए यानी कैपिटल एच ए जो है, कैपिटल एच जो है सब ग्रुप को शो कर रहा है और स्मॉल एच जो है वो एक एलिमेंट को शो कर रहा है जो कि एच का ही एलिमेंट है सब ग्रुप का। इज कॉल्ड राइट कोसेट। ये जो है वो राइट कोसेट कहलाता है। लेफ्ट कोसेट क्या कहलाता है? वो कहलाता है हमारे पास ए एच बराबर A H, H belongs to H. ऐसे एलिमेंट्स का सेट जो होता है वो लेफ्ट कोसेट कहलाता है। बेसिकली ये right coset and left coset है। उसके बाद हमारे पास ये एक नोट है, any right coset of H in G is an equivalence classes, या उसको हम दूसरी कंडीशन बोलें कि एच ए को इस तरह से लिख सकते हैं, X belongs to G, X is is congruent to B mod H या C L A congruence classes, C L A यानी कॉन्ग्रुएंट क्लासेज कहलाता है। तो ये हमारे पास इस तरह से हम इसको शो कर सकते हैं। इसको हम प्रूव कर रहे हैं, let X belongs to H, हमने पहले ले लिया कि एक्स जो है वो बिलोंग्स कर रहा है एच से, यानी कि उसका राइट कोसेट है। दो एक्स को इस फॉर्म में लिखा जा सकता है, एक्स किसी ना किसी एलिमेंट के लिए फोर सम एच के लिए इस तरह से होगा एच डॉट ए। तो यहाँ से हमारे पास अगर हम दो, दोनों तरफ ए इनवर्स का ए इनवर्स ऑपरेट करा दें या ए इनवर्स का मल्टीप्लाई कर दें तो ये हो जाएगा X A inverse equal to H या X A inverse belongs to H. ये हो गया हमारे पास, क्योंकि बेसिकली इक्वली चल रहा है हमारे पास। और तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये जो है हमारे पास बिलोंग्स टू एच कर गया। तो एक्स इक्वल टू, ये हमें अभी हमने पढ़ी थी डेफिनेशन, अगर एक्स ए इनवर्स हो या ए बी इनवर्स हो तो हम उसको डिफाइन कर देते हैं A congruent to B mod H, तो यहाँ से हो गया X congruent to B mod H, या यहाँ से हम कह सकते हैं C belongs to congruent of A. ये हो गया कॉन्ग्रुएंट क्लासेज हो गया। Thus H A subset of congruent classes of A, ये हो गया हमारे पास एच ए जो है इसका सबसेट है। अब हम ले रहे हैं कि X belongs to congruent class A, then be any element ये है हमारे पास, तो इसका एलिमेंट है तो एक्स को इस तरह से लिखा, लिखा जा सकता है एक्स बराबर A mod H, A mod H लिखा जा सकता है। इसका मतलब हमारे पास X dot A inverse belongs to H, जो कि हमारे पास डेफिनेशन से हो रहा था, यहाँ से होगा एक्स ए इनवर्स बराबर कोई एक एलिमेंट होगा एच का फॉर सम एच, तो यहाँ से एक्स बराबर H A belongs to H A यानी राइट कोसेट से बिलोंग कर गया हमारे पास ये, क्योंकि ये हमारे पास एच से बिलोंग कर रहा था। अब इस ए इनवर्स के इधर मल्टीप्लाई हुआ तो एच ए जो कि राइट कोसेट की फॉर्म है, तो ये हमारे पास यहाँ से हो गया कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट क्लास जो है वो सबसेट है एच ए का, तो दोनों एक दूसरे के सबसेट है, तो इसका मतलब ये इक्वल है।
अब फ्रेंड्स ये एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ये थ्योरम जो है वो है लेग्रांजी थ्योरम। लेग्रांजी थ्योरम क्या कहती है, if G is a finite group and H is a sub group of G then order of H जो है वो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करता है। यानी जी कोई एक ग्रुप है, एच उसका कोई सब ग्रुप है, और सपोज जी का ग्रुप इसका जो ऑर्डर है वो एन है और इसका एच का जो है एम है, तो एन डॉट एम जो होगा वो एक इंटीजर नंबर होगा। ये हमारे पास ये थ्योरम कहती है, तो इसको प्रूव करते हैं। लेट ऑर्डर ऑफ जी बराबर एन, हमने सपोज कर लिया कि ऑर्डर ऑफ जी जो है वो एन है। Since corresponding to each element in G we can write, इसके हर एक एलिमेंट के लिए सपोज कि हमारे पास ये एक एलिमेंट ये है H one sorry A one A two A three, इस तरह का ए एन तक एक ग्रुप है। तो यहाँ से हमारे पास इस एलिमेंट के लिए और एच जो है एक इसका सब ग्रुप है, एच जो है उसका सब ग्रुप है, suppose A two A three dot dot A N तक है, ये हमारे पास सब ग्रुप है, या A three A four A two N यहाँ तक का सब ग्रुप है। तो हमारे पास A one dot A two A two dot मतलब ए वन के लिए कॉन्ग्रुएंट राइट कोसेट लिखा जा सकता है, ए टू के लिए लिखेंगे तो A two dot A two plus sorry A two dot A four dot A two dot A six, इसी तरह से ए थ्री के लिखेंगे तो A three dot A two A three dot A four dot dot, इस तरह से हम हर किसी के लिए एक राइट कोसेट लिख सकते हैं। बेसिकली ये बात हमारे पास है। और जो राइट कोसेट का नंबर जो होगा वो इस एच के ऑर्डर से कम होगा। एच का ऑर्डर सपोज ये है तो उससे कम हमेशा राइट कोसेट सॉरी हाँ डिस्ट्रिक्ट एलिमेंट एच में से कितने एलिमेंट हैं, सपोज एच में यहाँ पे हमारे पास एन एलिमेंट है, ये एच में एम एलिमेंट है, तो राइट कोसेट्स का नंबर क्या होगा, N minus M, N minus M के लग एन माइनस एम जो होंगे वो राइट कोसेट होंगे। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। राइट कोसेट कितने हो सकते हैं, तो right coset N minus M हो सकते हैं, डिफरेंट राइट कोसेट, या फिर हम कहें डिफरेंट राइट कोसेट यानी जो कि एलिमेंट जो कि बच रहे हैं इससे। अब चूँकि एच जो है वो एक, एक जो है वो एच डॉट ई का भी होगा, तो इस तरह से हमारे पास यहाँ से हम कह सकते हैं कि total N minus one, N minus M जो है वो राइट कोसेट होंगे। ये हो गया हमारे पास। तो अब यहाँ से हम करें using the properties of equivalence classes we know, क्योंकि अलग-अलग वो होंगे तो इक्विवेलेंस क्लासेस की प्रॉपर्टी क्या कहती है कि हर सपोज उसके टी जो है <coughs> वो डिस्टिंक्ट एलिमेंट जो बचे हैं वो है हमारे पास ये तो H A one H A two dot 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 H A T जो है वो इसके total number of right coset बन जाएंगे हमारे पास, क्योंकि अलग इसके जो एच के जो ग्रुप के जो एलिमेंट होंगे उनके साथ जब हम करेंगे तो वो खुद ही ग्रुप, क्योंकि एच जो है खुद भी ऑटोमेटिकली ग्रुप है, तो एच डॉट किस उसके एलिमेंट के साथ हम करेंगे, सपोज ए टू के साथ करते हैं और जो कि इसका एलिमेंट होता तो वो ऑटोमेटिकली इसी के एलिमेंट आते आते रहते हैं। तो यहाँ से हो गया हमारे पास, यहाँ से हो गया हमारे पास कि इसमें ये हमारे पास इसके डिस्टिंक्ट राइट कोसेट और इन सभी का यूनियन जो होगा टी सेटों का, ये जो होगा हमारे पास एस, और साथ में ही हमें एच को भी साम H A one H A two सभी का जो डिस्टिंक्ट एलिमेंट का जो सेट होगा वो हमारे पास H A one union H A two union dot dot H A N, ये हो गया हमारे पास। अब इनका ऑर्डर देखें तो order H A plus order H A one plus dot dot order H A two. अब इसका भी ऑर्डर जो है वो, क्योंकि सिर्फ हमने ए का मल्टीप्लाई किया है, कुछ ऐड नहीं किया है, तो सपोज इसका ऑर्डर टी था या एम था, सॉरी इसका हमने एम लिया था, इसका एम था, इसका एम था, इसका एम था, तो T time total time T time हो गया हमारे पास ऑर्डर इसके एम, तो ये हो गया टोटल एम टी, ऑर्डर इसका टोटल हो गया हमारे पास। तो ये इसको लिख सकते हैं ऑर्डर ऑफ जी बराबर T dot order of H A. तो यहाँ से हो गया हमारे पास टी बराबर क्या हो गया order of G upon order of H, तो ये हो गया हमारे पास। इस तरह से हम यहाँ पे निकाल सकते हैं कि जो ऑर्डर ऑफ जी जो है वो डिफाइन डिवाइडेड है ऑर्डर ऑफ एच से। तो इस तरह से ये लैग्रांज थ्योरम का सिंपल सा प्रूफ है। उसके बाद फ्रेंड्स हमारे पास एक नोट है, if G is a group of prime order then it have only two sub group E and G. अगर पी ग्रुप जी जो है वो प्राइम ऑर्डर का है तो उसके ओनली दो सब ग्रुप मिलते हैं, एक तो ई जो कि आइडेंटिटी एलिमेंट होता है और एक खुद जी जो है वो खुद उसका सब ग्रुप होता है। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास a subset H with more than half element of G can not be a sub group of G. यानी कि हमारे पास एक हमारे पास ऑर्डर ऑफ जी का एक एलिमेंट ग्रुप है और उसका ऑर्डर जो है एन। अगर कोई एक सेट ले लें या सबसेट ले लें इसका जी जी का और उसमें एलिमेंट है एन बाई टू से ज़्यादा, greater than N by two, तो उस कंडीशन में हम कहेंगे कि अगर वो एन बाई टू से ज़्यादा है, greater than N by two है, greater than N by two है, तो उस कंडीशन में हम कहेंगे कि उसका हमारे पास कोई भी वो जो ग्रुप सेट होगा वो सब ग्रुप नहीं हो सकता, यानी एन बाई टू तो एटलीस्ट मिलना चाहिए उसका सब ग्रुप होने के लिए। ये हो गया हमारे पास।
उसके बाद हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम है। Let H be a sub group of G then H A बराबर H if and only if A belongs to H, A H बराबर H if and only if A belongs to H. यानी बेसिकली ये राइट कोसेट के लिए कह रहा है और ये लेफ्ट कोसेट के लिए कह रहा है। अगर हम एक के लिए चेक कर शो कर दें तो हम दूसरे के लिए कह देंगे कि इसी तरह से हम शो कर सकते हैं। तो इसके लिए लेट एच ए बराबर एच हमने ये ले लिया, लेट एच ए बराबर एच है फॉर ऑल, तब हमें शो करना है कि ए बिलोंग्स टू एच कर रहा है। Since E belongs to H, चूँकि ई जो है वो ग्रुप एच का ही एक एलिमेंट है, क्योंकि एच जो है वो ऑटोमेटिकली एक सब ग्रुप है, क्योंकि यहाँ दिया हुआ है एच बी सब ग्रुप, तो उसमें ई जो आइडेंटिटी एलिमेंट होना ही चाहिए हमारे पास, तो E dot A belongs to H A, तो ये हो गया हमारे पास E A belongs to H, यानी ए बिलोंग्स टू एच, ये हो गया हमारे पास। लेट अब, अब ये हो गया हमारे पास कि ये हो गया हमारे पास A belongs to H A हो गया हमारे पास, एच ए इस तरह का एलिमेंट था। Let A belongs to H, B show that H A बराबर H. Let X belongs to H A, X जो है वो एच ए फॉर्म का एक एलिमेंट है, तब उस कंडीशन में एक्स को इस फॉर्म में लिखा जा सकता है H dot A for some H belongs to H. Now let H belongs to H, यहाँ पे for some H, now H belongs to H ले लिया और ए बिलोंग्स टू एच ले लिया, ये तो हो गया हमारे पास। तो उस कंडीशन में H dot A belongs to H करेगा, imply X belongs to H, ये हमारे पास इम्प्लाई कर रहा है कि एक्स जो है वो भी बिलोंग्स टू एच करेगा। Imply H A is subset of H, ये हो गया हमारे पास यहाँ से H A subset of H. अब हम करेंगे एच जो है वो सबसेट है एच, एच ए का, तो इसको ले रहे हैं। Again let Y belongs to H and since A belongs to H, जो तो चूँकि वाई बिलोंग्स टू एच है और ए बिलोंग्स टू एच है, तो क्लोजर प्रॉपर्टी से, क्योंकि ए बिलोंग्स टू एच है तो ए इनवर्स भी बिलोंग्स टू एच होगा, तो ये तो इनवर्स प्रॉपर्टी से, तो यहाँ से होगा Y dot A inverse belongs to H, तो वाई ए इनवर्स बराबर एच फोर सम कोई एच के इक्वल ही होगा, तो यहाँ से हो गया हमारे पास वाई बराबर एच ए फोर ऑल, जो, जो वाई जो एलिमेंट है उसको भी हम एच ए की फॉर्म में लिख सकते हैं, तो ये हो गया H subset of H A, तो यहाँ से हो गया एच ए बराबर एच। अब सेकंड में हमें शो करना है कि एच ए बराबर एच बी, एच ए बराबर एच बी होगा, तो if and only if A B inverse belongs to H, अगर A B inverse belongs to H है तो एच ए बराबर एच बी होगा। अब हमें ये शो करना है, तो इसके लिए हमने लेट एच ए बराबर एच बी ले लिया हमने, तो अब, अब दोनों तरफ अगर हम बी इनवर्स का मल्टीप्लाई कर दें तो ये होगा एच ए बी इनवर्स बराबर एच ई, तो ये होगा एच ए बी इनवर्स बराबर एच, ये हो गया हमारे पास। अब चूंकि यहाँ से हम देखें तो हमने जो फर्स्ट थ्योरम थी उसमें क्या था, अगर एच ए बराबर एच थी तो उस कंडीशन में हमारे पास ए बिलोंग्स टू एच कर रहा था, तो यहाँ से A B inverse belongs to H कर गया। अब थर्ड कंडीशन है हमारे पास, थर्ड जो है वो था हमारे पास एच ए और A H is sub group of G if and only if A belongs to H, यानी एच ए जो राइट कोसेट या लेफ्ट कोसेट है वो सब ग्रुप होगा जी का अगर ए बिलोंग्स टू एच हो। अगर ए बिलोंग्स टू एच नहीं हो तो उस कंडीशन में वो सब ग्रुप भी नहीं होगा। इसको हम प्रूव कर रहे हैं, if A belongs to H then H A बराबर H which is a sub group. अगर ए बिलोंग्स टू एच कर रहा है तो उस कंडीशन में ए एच जो है, क्योंकि इसके एलिमेंट किस फॉर्म में लिखे जाएंगे एच ए, और क्लोजर प्रॉपर्टी से ये एलिमेंट एच के ही रहेंगे, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये सब ग्रुप है। अब, अब हम कह रहे हैं if H A is a sub group of G, अब हम ले रहे हैं कि अगर एच ए जो है वो सब ग्रुप है जी का, तब हमें शो करना है कि ये जो है इक्वल टू एच ही है बेसिकली, ये हमें शो करना है। चूँकि एच ए जो है वो सब ग्रुप ऑफ जी है, तो सब ग्रुप है तो सब ग्रुप में तो हमारे पास ई आइडेंटिटी एलिमेंट भी होगा, E belongs to H A होगा, and thus the right coset H A and he have one element E in common, and चूँकि ये कॉमन में है तो हमारे पास एच ए बराबर, चूँकि हमने पहले ही पढ़ा था कि अगर राइट कोसेट या लेफ्ट कोसेट में कोई भी एक एलिमेंट कॉमन, कॉमन मिल जाता है तो पूरे राइट या लेफ्ट कोसेट सेम होते हैं। तो यहाँ से लिख सकते हैं हम एच ए बराबर एच ई, तो ये हो गया हमारे पास दोनों तरफ से ये बेसिकली एच ई हो गया, एच डॉट ई रहेगा, तो ये हो गया हमारे पास एच, तो ये हो गया। या फिर हम इसको इस तरह से शो कर सकते थे कि कोई एक एच ए एलिमेंट होता था होगा, उसको भी हम किसी अदर एलिमेंट, कोई अदर एलिमेंट, क्योंकि एच ए की फॉर्म में लिख सकते थे, एच जहाँ पे सेट एच का है तो उसको हम सपोज एक्स जो है एक एच का एलिमेंट है डॉट ई, यानी कि एच ए को हम एक्स की फॉर्म में लिख सकते हैं जो कि एच का एलिमेंट है, यानी एच ए की फॉर्म वाले सेट को सभी को हम एच, एच से बिलोंग करा सकते हैं। तो यहाँ से हो गया A belongs to H by one. तो फ्रेंड्स ये भी हमारे पास यहाँ से प्रूफ हो गया। अब फ्रेंड्स ये हमारे पास नेक्स्ट है, हमारे पास डेफिनेशन है, let G be a group and H is a sub group of G, then index of H, ये definition simple, let G be a group and H is a sub group of G, then index of H in G is the number of distinct right और लेफ्ट कोसेट, यानी किसी सेट की इंडेक्स क्या होती है उसमें किसी एच के, किसी सेट के, देन इंडेक्स ऑफ एच यानी एच की इंडेक्स क्या होती है उसके कितने डिस्टिंक्ट राइट कोसेट बन रहे हैं या कहें डिस्टिंक्ट लेफ्ट कोसेट बन रहे हैं, जितने राइट कोसेट होंगे जितने लेफ्ट कोसेट होंगे वो उसकी इंडेक्स कहलाती है। और इसको हम आई जी एच से डिनोट करते हैं या जी डॉट डैश एच भी इसे शो करते हैं। और लैग्रांज थ्योरम से हमारे पास सिंपली हम शो भी कर सकते हैं। लैग्रांज थ्योरम क्या कह कह रही थी, ऑर्डर ऑफ जी डिफाइन कर रहा था ऑर्डर ऑफ एच से, और वो basically number of distinct element ही थे, तो आई जी एच बराबर जो निकलता है वो नम इंडेक्स ही कहलाती है एच की। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास let Z plus be a group of integer under addition, and Z plus जो है वो ग्रुप है अंडर एडिशन के। लेट एच बराबर three n, n belongs to Z, then H is a sub group of Z, ये हम इजीली शो कर सकते हैं, ये शो भी क्या हुआ है इस वीडियो में। We show H has only three right coset of Z, namely H, H plus one, H plus two. ये हमें शो करना है कि इसके ओनली थ्री राइट कोसेट या लेफ्ट कोसेट जो है वो तीन ही मिलेंगे, एच, एच प्लस वन और H plus two. Basically right coset है। लेफ्ट कोसेट की बात करते तो H one plus H and two plus H होते हैं। तो इसके लिए हम शो कर रहे हैं। सपोज हमने ले लिया if A belongs to Z be any element, ये कोई एक एलिमेंट है जो कि किसी H, H plus one, H plus two से इक्वल नहीं है, यानी नहीं है किसी इक्वल नहीं है, जीरो वन और टू, या सपोज या तो एच प्लस थ्री या H plus four, H plus five के इस फॉर्म का होगा वो element, but H plus H, H plus one और एच प्लस टू का नहीं, यानी एच प्लस थ्री हो सकता है, एच प्लस फोर हो सकता है, एच प्लस फाइव हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो उस तरह का एलिमेंट है तब हम कर रहे हैं। तो उसको ए को हम क्या लिख सकते हैं, ए को लिख सकते हैं हम थ्री एन प्लस आर, यानी थ्री से अगर डिवाइड करें, सपोज ए कोई नंबर है उसको थ्री से डिवाइड करें तो थ्री से डिवाइड करने पे हमारे पास वो एन टाइम डिवाइड होगा और आर उसका रिमाइंडर बच जाएगा, और आर जो है वो उसकी वैल्यू जो रहेगी जीरो से वन के बीच में। तो हमारे पास यहाँ से अब कोई जो एच ए को क्या लिख सकते थे हम, H three n plus R, H को लिख सकते हैं, बट ये हो गया हमारे पास H plus three n plus R. अब एच प्लस थ्री एन क्या होता है, क्योंकि थ्री एन जो एलिमेंट है वो एच का ही एलिमेंट है, तो ये तो एच एच हो गया, तो एच प्लस आर, और आर की वैल्यू क्या है, जीरो जीरो वन टू, तो जीरो वन टू पे हमारे पास ये हो गया हमारे पास H H H plus one and H plus two, ये तीन हमारे पास इसके सेट मिल गए, डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट राइट कोसेट मिल गए। उसके बाद डेफिनेशन है, next definition, let H be a sub group of group, let H be a sub group of a group G, we define C H बराबर X belongs to G, X H बराबर H X, for all H belongs to H, then C H is called centralizer of H in G. Centralizer क्या होता है, ऐसे एलिमेंट्स एक्स जो कि एच को सब ग्रुप जो होगा उसका एलिमेंट होगा, सब ग्रुप का कोई एलिमेंट जिसके लिए ग्रुप के एलिमेंट जो है वो आबेलियन कम्यूटेटिव हो, तो उसका उस कंडीशन में उस ग्रुप के एलिमेंट्स का सेट जो होता है वो सेंट्रलाइजर कहलाता है।
तो फ्रेंड्स सेंट्रलाइजर भी एक सब ग्रुप होता है ग्रुप का, ये हम इजीली शो कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास एन एच क्या होता है, हमारे पास बेसिकली एन एच क्या होता है, एक्स बिलोंग्स टू जी, जहाँ पे एक्स एच बराबर एच एक्स, ये नॉर्मलाइजर की डेफिनेशन थी। ये हो गया X belongs to G X H X inverse equal to H is called normalizer. ये तो सेंट्रलाइजर था, सेंट्रलाइजर में डेफिनेशन क्या थी, जहाँ पे एच बिलोंग्स टू एच कर रहा था, और नॉर्मलाइजर में क्या इज कॉल्ड, जो नॉर्मलाइजर है हमारे पास यहाँ पे X H X H equal to X H है। बेसिकली अगर डिफरेंस अगर देखें तो नॉर्मलाइजर में हम पूरे सेट के लिए कर रहे थे, सेंट्रलाइजर में भी हम पूरे सेट के लिए कर रहे हैं, और यहाँ पे हम सिर्फ एच के कुछ एलिमेंट ले रहे थे, यहाँ पे पूरा हम एच एलिमेंट ले रहे हैं। तो ये बेसिकली सेम ही चीज़ है, यहाँ पे इसी फॉर्म इसका अग्रेसिव फॉर्म है वो इस तरह से दिया हुआ है, इस तरह से हम दे सकते हैं। तो ये हमारे पास सेंट्रलाइजर या नॉर्मलाइजर कहलाता है। यहाँ पे हम इजीली शो कर सकते हैं सी एच और एन एच जो होता है वो सब ग्रुप ऑफ जी होता है। अगेन ले अगर सपोज करें X belongs to C H, तो X belongs to C H कर रहा है तो उसके लिए एक्स एच बराबर एच एक्स होगा, for all H belongs to H, यानी कि एक्स एच बराबर एच एक्स होगा। तो ये हो गया हमारे पास X belongs to N H, तो यानी कि यहाँ से लिया था but X belongs to N H जो हो गया, तो यहाँ से हो गया सी एच जो होता है वो सबसेट होता है एन एच का। However C C H need not to be equal of N H. Friends यहाँ पे मुझसे कुछ मिस्टेक हुई है, सी एच और एन एच की अलग अलग डेफिनेशन है और वो दोनों इक्वल नहीं होते हैं। इसको हम इस तरह से देख सकते हैं, यहाँ पे इस, इसको क्लियर कर सकते हैं। अगर जी जो है वो सेट इस तरह से plus minus one plus minus iota plus minus J plus minus K एक सेट है और इसका ये सब सेट है प्लस माइनस वन और plus minus iota. Then N H बराबर जो है वो हमारे पास उस कंडीशन में पूरा सेट जी होता है, क्योंकि पूरा ये इसके प्लस माइनस वन सभी के लिए वो सारे पॉइंट्स के लिए कम्यूटेटिव होता है, यानी प्लस वन का इससे करेंगे वन का आयोटा से करेंगे माइनस वन आयोटा, इस तरह से कम्यूटेटिव होता है। बट सी एच के लिए अगर हम देखें plus minus one and plus minus iota, जो सी एच जो है वो इसका ये है, यानी एन एच जो है पूरा जी है और सी एच ओनली इसका ये एलिमेंट है, यानी जो एच के जो सेट थे वो एलिमेंट है। तो ये इम्प्लाई करते हैं कि ये हमारे पास C H not equal to N H होता है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you friends.